Hello students, welcome to my channel. मैं इस वीडियो में grammar chapter emphatic with do does did के बारे में बताने जा रहा हूँ। इम्फेटिक का मीनिंग क्या होता है, सबसे पहले हम लोग जानते हैं what is the meaning of emphatic. Emphatic means होता है जोरदार। इम्फेटिक का शाब्दिक अर्थ होता है जोरदार। सेंटेंस को इम्फेटिक बनाने के लिए मेन वर्ब के पहले do does did का प्रयोग आवश्यकता अनुसार किया जाता है। जैसे इसका पहला सेंटेंस, पहला रूल है, यदि सेंटेंस सिंपल प्रेजेंट टेंस में हो तो do does का प्रयोग करके इम्फेटिक बनाया जाता है। यदि सेंटेंस सिंपल प्रेजेंट यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हो तो उसमें do does का प्रयोग करके इम्फेटिक बनाया जाता है। जैसे एग्जाम्पल में आई राइट अ लेटर, इसका मीनिंग क्या होता है, मैं एक पत्र लिखता हूँ। अगर इसको हम इम्फेटिक बनाते हैं, इस पर हम जोरदार दबाव डालते हैं, I do write a letter, मैं पत्र लिखता ही तो हूँ। इसमें मीनिंग बता रहा था आई राइट अ लेटर, मैं एक पत्र लिखता हूँ। इसमें क्या हो जाएगा जब हम इम्फेटिक बनाएंगे, I do write a letter, मैं एक पत्र लिखता ही तो हूँ। थोड़ा इम्फेटिक बनाते हैं, जोरदार दबाव डालते हैं। जैसे नेक्स्ट है ही राइट्स अ लेटर, वह एक पत्र लिखता है। इसको जब हम इम्फेटिक बनाएंगे तो ही जो कि थर्ड पर्सन में है, थर्ड पर्सन का सिंगुलर नंबर में इसके साथ डज लगेगा, तो इम्फेटिक जब बनाएंगे तो हो जाएगा he does write a letter, वह एक पत्र लिखता ही तो है। तो इम्फेटिक का मीनिंग होता है जोरदार। जैसे मैं जाता हूँ, आई गो, मैं जाता ही तो हूँ, I do go. वह खाता है, ही ईट्स, वह खाता ही तो है, he does eat. तो आप समझ गए होंगे कि इम्फेटिक का मतलब होता है जोरदार डालना। नेक्स्ट रूल हम लोग देखते हैं कि यदि सेंटेंस सिंपल पास्ट में हो तो डीड का प्रयोग करके इम्फेटिक बनाया जाता है। यदि सेंटेंस सिंपल पास्ट या तो पास्ट इंडेफिनिट में हो तो डीड का प्रयोग करके इम्फेटिक बनाते हैं। जैसे ही रोट अ लेटर, उसने एक पत्र लिखा। He did write a letter, उसने एक पत्र लिख, उसने एक पत्र लिखा ही तो है। They wanted to go, they did want to go. Next है, नेक्स्ट रूल है कि यदि sentence subject plus have has had plus complement के स्ट्रक्चर पर हो तो इम्फेटिक बनाने के लिए subject plus do does did plus have plus complement के स्ट्रक्चर का प्रयोग करके बनाते हैं। जैसा मैं बता दूं, अगर सेंटे अगर subject plus do does did, do does did आ तो कोई भी मॉडल वर्ब हो तो उसके बाद हमेशा हैव का प्रयोग होता है, हैज का प्रयोग नहीं होता, इसलिए यहाँ हम लोग केवल हैव लिए। जैसे ही हैज अ बुक, तो इसका इम्फेटिक हो जाएगा he does have a book. ऐसा नहीं कि ही है तो ही के साथ हैज लगाएंगे, नहीं, do does did और कोई भी मॉडल वर्ब है तो उसके बाद हम लोग हैव का ही प्रयोग करते हैं, तो he does have a book.
I have a pen, I do have a pen. इसी का नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, he had a mobile, he did have a mobile. ये एम्फेटिक बन गया। He has a book, उसके पास एक किताब है, उसके पास एक किताब है। अगर इसको हम एम्फेटिक बनाएंगे तो हो जाएगा he does have a book, उसके पास एक किताब है ही तो, आ तो उसके पास एक जरूर किताब है, मतलब जरूर आप लगा सकते हैं, उसके पास जरूर एक किताब है, उसके पास जरूर एक किताब है, मतलब वो दबाव डाल रहा है कि हाँ उसके पास किताब है ही। नेक्स्ट है कि अगर सेंटेंस का स्ट्रक्चर हो इम्परेटिव सेंटेंस हो, जैसे इम्परेटिव सेंटेंस को इम्फेटिक बनाने के लिए हम लोग मेन वर्ब के पहले डू का ही प्रयोग करते हैं, इसमें डिड नहीं लगेगा, डज का प्रयोग नहीं होगा। तो इम्परेटिव सेंटेंस को इम्फेटिक बनाने के लिए मेन वर्ब के पहले डू का प्रयोग करेंगे। जैसे कम हेयर, यहाँ आओ, do come here, यहाँ जरूर आओ, जरूर का प्रयोग करके भी इम्फेटिक बना देंगे, यहाँ जरूर आओ। गो आउट, बाहर जाओ, do go out, बाहर जरूर जाओ। Have patience, do have patience, please come, तो प्लीज के बाद लगाएंगे do, please do come. Main verb के पहले हम लोग इसमें क्या करते हैं, डू का प्रयोग करके बनाते हैं। इंपरेटिव सेंटेंस का, इंपरेटिव सेंटेंस को अगर हम लोग इम्फेटिक बनाएंगे तो इसके लिए मेन वर्ब के पहले केवल डू का प्रयोग करेंगे, इसमें डज और डिड का प्रयोग नहीं होता है। तो इस तरह से बहुत सारे सेंटेंस को हम लोग इम्फेटिक बना सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं इम्फेटिक चैप्टर का कुछ क्वेश्चन दूंगा जिस पर आपको प्रैक्टिस करना है। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे, पसंद लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि इस लॉकडाउन में, जहां अभी हमारे पूरे कंट्री में लॉकडाउन चल रहा है, वहाँ स्टूडेंट्स को इस वीडियो के माध्यम से कुछ फ़ायदा मिल सके। Thank you. Hello students, मैं इस वीडियो में पोएम या टाइगर इन the zoo, जिसको मैंने पिछले वीडियो में एक्सप्लेन किया था, उससे extract question and important question बताने जा रहा हूँ। सबसे पहला एक्सट्रैक्ट है, He stalks in his vivid stripes the few steps of his cage, on pads of velvet quiet in his quiet rage. सबसे पहला क्वेश्चन इससे पूछा जाता है नेम the poem, कि ये जो एक्सट्रैक्ट लिया गया है वो किस पोएम से लिया गया है। तो इस पोएम का नेम है tiger in the zoo. And second question है who has written these lines, यह लाइन किसके द्वारा लिखा गया है, अर्थात इसके पोएट का नेम लिखना है। तो पोएट का नेम है लेस्ली नॉरिस।
सी नंबर क्वेश्चन है where was the tiger walking tiger कहाँ टहल रहा था? The tiger was walking in a small cage of a zoo tiger जो है एक चिड़ियाघर का छोटे से पिंजरे में टहल रहा था। एंड डी नंबर क्वेश्चन है how was his pad उसका पैड कैसा था? His pad was soft and velvety उसका पैड बहुत कोमल और मुलायम था, मुख, मखमली जैसा वेलवेटी मतलब मखमली जैसा। सेकेंड एक्सट्रैक्ट है he should be lurking in shadow sliding through long grass near the water hole where plump deer pass इससे भी सेम क्वेश्चन पहला वही रहेगा नेम the poem poem का नेम बताना है। तो यार टाइगर इन the zoo हो जाएगा इसका answer who has written these lines इस लाइन को किसने लिखा है? It means poet का नेम बताना है। लेस्ली नॉरिस हो जाएगा। सी नंबर क्वेश्चन है who is he here he किसके लिए आया है? तो he is the tiger he किसके लिए आया है? टाइगर के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा he is the tiger D number question है who would pass through the water hole water hole के होल यानी पानी का स्रोत जहाँ है, उधर से कौन पास करता? Plump deer would pass through the water hole and इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पहला है how does the tiger walk in the cage इसी को कभी कभी अनदर क्वेश्चन में पूछता है how does the tiger feel in the cage tiger पिंजरे में किस प्रकार से टहलता है? इसका आंसर हो जाएगा the tiger is in a small cage tiger जो एक छोटे से पिंजरे में है he can hardly move a few steps of the cage वह मुश्किल से उतना ही दूरी चल सकता है जितना बड़ा वो पिंजरा है। ही मूव्स क्वाइटली वह बहुत ही शांति से चलता है ऑन his velvety pads अपने मखमली पैड्स के द्वारा। He is very angry लेकिन वो बहुत क्रोधित है ड्यू टू his imprisonment क्योंकि वह कैद है। बट he walks quietly लेकिन वो शांति से टहलता है because क्योंकि ही he knows क्योंकि वह जानता है दैट ही इज़ हेल्पलेस कि वह मजबूर है यानी लाचार है। सेकेंड क्वेश्चन इससे है how does the tiger verify the villagers ये बहुत इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है, बहुत बार आ चुका है। How does the tiger verify the villagers tiger जो है गाँव वालों को किस प्रकार से डराता है? The tiger comes at the edge of the jungle near some village अगर वह टाइगर जंगल में होता है, रहता है तो कभी कभी वह जंगल के किनारे इज मतलब किनारे, जंगल के किनारे जहाँ गाँव होते हैं, उधर आ जाता है। ही टेरिफाई द विलेजर्स और वहाँ आके गाँव वालों को डराता है बाय स्नॉर्लिंग गुर्राते हुए अराउंड their houses उसके घर के आसपास गुर्राते हुए गाँव वालों को डराता है। ही टेरिफाई देम वह गाँव वालों को डराता है by showing his white fangs अपनी नुकीले सफ़ेद दांतों को दिखा के एंड his clause अपने पंजों को दिखा के गाँव वालों को डराता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how does the tiger behave at night tiger जो है रात में किस प्रकार से बर्ताव करता है? बिकॉज़ ऑफ़ विजिटर्स दिन भर दर्शकों के कारण the tiger is unable to take rest during the day. दिन में बाघ जो है आराम नहीं कर पाता है। इवन यहाँ तक कि नाइट, इवन नाइट यहाँ तक कि रात में ही is disturb, वह डिस्टर्ब हो जाता है due to the noise of patrolling cars, patrolling car की आवाज़ों से। इसलिए ही keeps staring at the brilliant stars with his brilliant eyes, इसलिए वह चमकते हुए सितारों को अपनी चमकती हुई आंखों से देखते रहता है। तो स्टूडेंट्स, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उसको भी इस वीडियो का फ़ायदा मिल सके। Thank you.